जय हिंद दोस्तों, themes in Indian history series के डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे और लास्ट के वीडियोस में इसी सीरीज़ के तहत हमने थीम वन यानी Bricks, Beads and Bones को डिस्कस किया है। बेसिकली Harappan Civilization के बारे में हमने काफ़ी कुछ समझा है। आज हमारा थोड़ा डिस्कशन होगा Harappan Civilization के एंड पर, किस तरीके से Harappan Civilization का एंड देखने को मिलता है, और इसके बाद चैप्टर टू यानी थीम टू को स्टार्ट करेंगे और थीम टू में किंग्स, फार्मर्स एंड टाउन्स के बारे में समझेंगे। टाइम पीरियड पे फोकस करिए, सिक्स्थ सेंचुरी बीसीई से सिक्स्थ सेंचुरी एडी का टाइम पीरियड है। और Harappan Civilization का टाइम पीरियड क्या था, याद है आपको? देखिए रिवीजन जरूर करना है क्योंकि बिना रिवीजन के फिर फायदा नहीं होगा। अप्रोक्स आप कह लें कि ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से लेकर सेवन फिफ्टी बी सी ई तक, हालाँकि थोड़ा बहुत इसमें वेरिएशन हो सकता है, बट एक ब्रीफ ओवरव्यू आपको टाइम पीरियड के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि देखिए हिस्ट्री में अगर आपको क्रोनोलॉजी की समझ है तो काफ़ी सारी चीज़ें क्रोनोलॉजी के माध्यम से ही आप समझ लेंगे। तो ये जो हमारा सेकंड थीम है किंग्स, फार्मर्स एंड टाउन्स, इस पर हम बेसिकली बात करेंगे जो महाजन पद का टाइम पीरियड देखने को मिलता है उस पर। इसके बाद थीम थ्री में बेसिकली देखिए तीन पार्ट हैं इस बुक के, थीम सीरीज के, तो थीम वन, टू और थ्री। थीम वन में चार थीम्स हैं टोटल, ठीक है, जिसमें जो हमारा थीम थ्री है यानी जो चैप्टर थ्री है किनशिप, कास्ट एंड क्लास, इस पर हम बात करेंगे, जो कि वही टाइम पीरियड है बट सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से एनालाइज करेंगे चीज़ों को। और जो थीम फोर है इसमें थिंकर, बिलीफ एंड बिल्डिंग्स पर बात करेंगे, बेसिकली कल्चरल डेवलपमेंट कितना देखने को मिला सिक्स सेंचुरी बीसी से लेकर सिक्स सेंचुरी एडी तक। और जो हमारी सेकंड बुक होगी इसमें ऑफ कोर्स मिडिवल इंडिया की बात देखने को मिलेगी, जैसे ten, ten to seventeen century तक जो ट्रेवलर्स आते हैं वो इंडियन सोसाइटी को किस नज़रिए से देखते हैं, इस पर हम बात करेंगे। आ, फिर ऑफ कोर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट भक्ति सूफी ट्रेडिशन, काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, इस पर ज़रूर फोकस करना है हमें। और किस तरीके से रिलीजियस बिलीफ और जो डिवोशनल टेक्स्ट है इनमें चेंजेस देखने को मिलता है। टाइम पीरियड है एट्थ से एटीन सेंचुरी तक का। भक्ति मूवमेंट तो काफ़ी लंबा टाइम पीरियड है। इसके बाद थीम सेवन में हम बात करेंगे इंपीरियल कैपिटल विजयनगर एम्पायर के बारे में। सिविल सर्विसेज में हर साल किसी ना किसी तरीके से विजयनगर एम्पायर पर क्वेश्चन आ रहे हैं। और इसके बाद थीम एट में बात करेंगे पीजेंट, जमींदार्स एंड स्टेट पर, बेसिकली जमींदारी सिस्टम पर हमारा डिस्कशन होगा, जो कि एग्रेरियन सोसाइटी है मुगल पीरियड के टाइम पे। Time period again sixteen to seventeen century का। थीम नाइन पर बात करेंगे मुगल कोर्ट्स के बारे में कि मुगल कोर्ट्स किस तरीके का देखने को मिलता है। इसके बाद जो हमारी थर्ड बुक होगी इसमें स्टार्ट करेंगे हम कॉलोनियलिज्म से, और इसके बाद हम लोग समझेंगे 1857 के रिवोल्ट को, फिर अर्बनाइजेशन, प्लानिंग, आर्किटेक्चर, ये चीज़ें किस तरीके से देखने को मिलती हैं। थीम थर्टीन में गांधी जी और उनका जो योगदान रहा हमारे नेशनल मूवमेंट में, इस चीज़ को समझेंगे।
और इसके बाद पार्टीशन होगा और ऑब्वियसली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की फ्रेमिंग को डिटेल से हम समझेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हमने Harappan Civilization में एरिया की बात की कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट के किस पार्ट में देखने को मिलता है और बेसिकली एक ट्रायंगुलर शेप आप कह लें जब आप एरियाज को देखेंगे तो। और सबसे बड़ी बात यह है कि स्क्रिप्ट जो है वो अनडिसाइफर्ड है, यानी अभी तक डिकोड नहीं की गई है, हम समझ नहीं सकते हैं Harappan Civilization के पीपल का जो लिखने का तरीका है उस चीज़ को। तो ये काफ़ी अपने आप में इंपॉर्टेंट बात है, because आप देखें तो हिस्ट्री को जब हम एनालिसिस करते हैं, हम हिस्ट्री की, आर्कियोलॉजी की सबसे खास बात तो यही होती है कि अगर लिखित चीज़ें हैं और उन्हें अगर हम समझ पाएँ तो काफ़ी अच्छी क्लैरिटी मिलती है। लेकिन Harappan Civilization के केस में ऐसा नहीं है, तो हमारे पास ऑप्शन यही बचते हैं कि जो ऑर्नामेंट्स देखने को मिल रहे हैं या जो अलग तरीके के टूल्स हैं, सील्स हैं, इन चीज़ों के माध्यम से ही हम Harappan Civilization को समझते हैं। तो इससे काफ़ी कुछ आइडिया लग जाता है सील वगैरह से कि किस कौन कौन से एनिमल जो है वो काफ़ी उपयोगी रहे होंगे या लोगों का नज़रिया किस तरीके से होगा। जैसे Harappan Civilization की एक खास बात थी कि बड़े बड़े टेम्पल्स और पैलेसेस नहीं देखने को मिलते हैं, तो ये भी काफ़ी कुछ बताता है सोसाइटी के बारे में, राइट। और हमने शुरुआत की बात की किस तरीके से सेटलमेंट जो है वो स्मॉल है स्टार्टिंग में और लार्ज बिल्डिंग नहीं देखने को मिलती। इसके बाद wide range of animal and plant देखने को मिलता है, जिसमें मैंने आपको बताया था आपको हॉर्स में कंफ्यूज नहीं करना है। दो तीन बार सिविल सर्विसेज में पूछा गया कि जो हॉर्स है वो प्रेजेंट था, क्योंकि हॉर्स के रिमेन मिलते हैं कहाँ से, सुरकोटदा से। अभी रिसेंटली किसी पेपर में पूछा गया था कि सुरकोटदा के डिस्कवरर कौन थे, आप ये कमेंट बॉक्स में बताइए। और सुरकोटदा साइट कहाँ पे है, गुजरात में। देखिए आपको साइट्स बहुत अच्छे से ध्यान होने चाहिए, राइट। कोट दीजी और अलग अलग जो साइट्स हैं, जैसे गुजरात में काफ़ी सारे साइट्स देखने को मिलेंगे, लोथल, और इसी तरीके से राजस्थान में देखने को मिलेंगे बनवाली, ठीक है। तो ये जगह आपको स्टेट के नाम के साथ ध्यान होना चाहिए। इसके बाद हमने बुल की बात की, केनाल वगैरह के ट्रेसेस देखने को मिलते हैं, जगह का नाम इंपॉर्टेंट है क्या, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। कौन सी जगह है, सोरतुघाई, बार बार बोलिए याद हो जाएगा, ठीक है। सोरतुघाई अफगानिस्तान में देखने को मिलता है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं और अगर आप इस चैप्टर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखना चाहते हैं तो UPSC और UPSC के जो अलग अलग परीक्षाएं होती हैं, सीडीएस वगैरह, इन सब के क्वेश्चन को आप देखें तो I think forty fifty से भी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं और History Playlist में आप इन सभी वीडियोज़ को चेक कर सकते हैं। इसके बाद धोलावीरा देखिए, सिविल सर्विसेज 2021 में पूछा गया, फिर सीडीएस में पूछा गया I think 2021 वाले ईयर में ही, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये। धोलावीरा में ही वाटर रिजर्वोयर देखने को मिलता है। इसके बाद हमने मोहनजोदारो की बात की, किस तरीके से यूनिक टाउन प्लानिंग देखने को मिलती है, काफ़ी यूनिक ड्रेनेज सिस्टम देखने को मिलता है। इसके बाद आपको याद होगा एवोल्यूशन की हमने बात की थी, जो कि रिलीजियस बाथिंग होती है, वो भी ग्रेट बाथ भी हमें मोहनजोदारो में ही देखने को मिलता है। देखिए एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ग्रेट बाथ वगैरह मैच करने को दे दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद बरियल्स की हमने बात की थी कि मेल और फीमेल दोनों ही जो है वो ज्वेलरी का यूज करते हैं, ज्वेलरी पहनते हैं। ये सब बातें आपको कंफ्यूज कर सकती हैं, इसलिए आपको ध्यान रखना है। बीड मेकिंग की हमने बात की थी और काफ़ी अच्छे तरीके से हमने समझा, because ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में बहुत बार पूछा गया है। अलग अलग तरह के पत्थर और कीमती पत्थर और मटेरियल्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे स्टेटाइट वगैरह, जैस्पर, कार्नेलियन, क्वार्ट्ज और इमेजेस भी हमने देखी थी।
इसके बाद नागेश्वर और बालाकोट, देखिए ये दो साइट्स आप जरूर ध्यान रखिए बिकॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ ये जो दो स्थल हैं नागेश्वर और बालाकोट, ये सेल ऑब्जेक्ट्स के लिए काफ़ी फेमस थे। इसके बाद चन्हुदड़ो, लोथल, इन जगहों पे ये चीज़ें पहुँचाई जाती थी। इसके बाद हमने अलग-अलग तरीके के जो वेसल्स हैं या जो बर्तन हैं वो भी काफ़ी कुछ बताते हैं, इस पर भी हमने बात की थी। देखिए यहाँ पे हमने इस बात को समझा था नागेश्वर और बालाकोट के बारे में। तो आप लास्ट के लेक्चर को जरूर देखें बिकॉज चीज़ें कंटिन्यूटी में रहेंगी तभी आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिलेगी। इसके बाद क्या बाकी जगहों से इनका कांटेक्ट था, तो हाँ बिल्कुल था, बिकॉज देखिए एक तो मेलुहा वाली जो हमने बात की थी, इसके बाद काफ़ी सारे जो सील्स वगैरह हैं या जो ये जिस भी तरीके का प्रयोग करते थे जिन चीज़ों का, ये भी अलग-अलग जगहों पर मिलती हैं। इस वजह से हम कह सकते हैं कि हाँ काफ़ी दूर तक कनेक्शन था अलग-अलग जगहों तक। और इसके बाद हमने एनिग्मेटिक स्क्रिप्ट की बात की थी कि एक ऐसी स्क्रिप्ट है जिसे हम पढ़ने में अभी तक सक्षम नहीं हुए हैं, और पिक्टोग्राफिक मेथड था इनका लिखने का, और जो स्क्रिप्ट हमने समझा था कि किस तरीके से जो स्क्रिप्ट है ये भी काफ़ी जगहों पे यूज़ तो किए गए हैं, बट इन्हें पढ़ने में इन, इन्हें अभी तक डिसाइफर नहीं किया गया है। इसके बाद हमने पैलेसेस और किंग्स की बात की। नाउ हम बात कर लेते हैं एंड ऑफ द सिविलाइजेशन की। तो देखिए पहली चीज़ तो ये कि 1800 अगर आप BCE का टाइम पीरियड देखें, और जो हड़प्पन साइट्स थी जैसे चोलिस्तान वगैरह ये खाली हो जाती हैं, और इन्हीं इन्हीं जो टाइम पीरियड है 1800 BCE का, इसी टाइम पीरियड में जो पॉपुलेशन है उनका एक्सपेंशन अलग अलग सेटलमेंट्स में देखने को मिलता है। जिन सेटलमेंट्स में पहले संख्या काफ़ी कम थी उन सेटलमेंट्स में, जैसे गुजरात, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, इन क्षेत्रों में। इसके बाद कुछ जो हड़प्पन साइट हैं ये अभी भी नाइनटीन हंड्रेड BCE तक भी हमें देखने को मिलते हैं, बट जो उनका अलग जो सोसाइटी थी, जो कल्चर थी, इनमें काफ़ी सारे बदलाव देखने को मिलते हैं। बिकॉज जो डिस्टिंक्टिव आर्टिफैक्ट हैं जैसे वेट्स, सील्स, बीड्स, ये सारी चीज़ें धीरे धीरे गायब होना शुरू हो जाती हैं। तो इन जनरल हम कह सकते हैं कि जो सोसाइटी है वो ऑब्वियसली डिक्लाइन होना शुरू हो गई है। दोस्तों कारणों की बात करें कि कौन-कौन से रीज़न रहे होंगे इन डिक्लाइन के पीछे, तो अलग-अलग इतिहासकार अलग-अलग तरीके से बताते हैं। जिनमें जो मेजर वजहें दी जाती हैं वो एक्सेसिव फ्लड का है कि काफ़ी ज़्यादा बाढ़ आ गई होगी हो सकता है, या क्लाइमेट चेंज हुआ होगा, या हो सकता है वनीकरण हुआ होगा, और या फिर रिवर्स वगैरह शिफ्ट कर गई होंगी, या फिर ड्राई कर गई होंगी। इस तरीके के कुछ रीज़न दिए। देखिए ये वीडियो जो है इसे देखने के बाद आप PYQ को ज़रूर देख लें, जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। सारे वीडियोज़ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इन इसके इस चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जरूर कवर कर लें, बिकॉज तभी आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल जाए मिल पाएगी कि किस तरीके से क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे गए हैं। दोस्तों नाउ हम लोग स्टार्ट करेंगे अपने थीम टू को, किंग्स, फार्मर्स एंड टाउन्स के बारे में समझेंगे। ये ईयरली सिटीज़ हैं, मतलब आप कह सकते हैं कि जो one of the earliest state है बेसिकली। सिटी तो खैर सिटी वाला जो टाइम है वो, वो हमने Harappan Civilization में देखा, बट अब थोड़ी रूरल इकोनॉमी देखने को मिलेगी। दोस्तों Harappan Civilization के एंड हो जाने के बाद लगभग 1500 सालों के लॉन्ग स्पेन में इंडियन सबकॉन्टिनेंट के में अलग-अलग जो क्षेत्र हैं इनमें काफ़ी सारे डेवलपमेंट होते हैं।
और यही वो टाइम पीरियड था जब ऋग्वेद को कंपोज किया गया इंडस और ट्रिब्यूटरीज में रहने वाले लोगों के द्वारा। अब जो सेटलमेंट देखने को मिलेगी वो थोड़ी आप कह सकते हैं यहाँ पे एग्रीकल्चरल सेटलमेंट देखने को मिलेगी। स्टार्टिंग में तो हमने देखा अर्बन सेटलमेंट, बट नाउ हमें एग्रीकल्चरल सेटलमेंट, रूरल सेटलमेंट देखने को मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे पहले एपिग्राफी की बात करते हैं। एपिग्राफी का मतलब क्या होता है? इंस्क्रिप्शन की स्टडी। इंस्क्रिप्शन का मतलब अभिलेख होता है। अभिलेख मीन्स जो पत्थरों पर राजाओं के द्वारा कोई कोट लिखी गई हो या कोई बात बताई गई हो, कोई इंपॉर्टेंट इवेंट का वर्णन किया गया हो, तो वो इंस्क्रिप्शन कहलाता है। और इसी चीज़ की स्टडी को एपिग्राफी कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो इंडियन एपिग्राफी का स्टडी करने में कुछ इंपॉर्टेंट वर्क की बात करें तो एटीन थर्टीज़ में देखने को मिलता है। जो जेम्स प्रिंसेप होते हैं, जेम्स प्रिंसेप कौन होते हैं? ईस्ट इंडिया कंपनी के एक ऑफिसर होते हैं मिंट डिपार्टमेंट के अंदर। ये डिसाइफर करने में कामयाब होते हैं किन दो स्क्रिप्ट को? ब्राह्मी और खरोष्ठी स्क्रिप्ट को। ब्राह्मी और खरोष्ठी स्क्रिप्ट को किनके द्वारा डिसाइफर किया जाता है? जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। और ये जो दो लिपियां हैं ब्राह्मी और खरोष्ठी, ये किन जगहों पे यूज किए जाते हैं? तो ये अशोक के द्वारा उसके स्क्रिप्ट में, अभिलेखों में यूज किए जाते हैं ये दो स्क्रिप्ट, ठीक है। और ये जो प्रिंसेप होता है, ये इन्हें मतलब एपिग्राफीज को स्टडी करने के बाद इन्हें ये पता चलता है कि जो ज़्यादातर यहाँ पे अभिलेख हैं इनमें एक इम्पॉर्टेंट किंग का वर्णन है और उस किंग का नाम बताया जा रहा है पियदस्सी। पियदस्सी का मतलब क्या होता है? प्लीजेंट टू बिहोल्ड। हालांकि कुछ ऐसे इंस्क्रिप्शन भी होते हैं जिनमें डायरेक्ट नाम भी देखने को मिलता है अशोक का। नाउ जैसे ही जेम्स प्रिंसेप के द्वारा ये डिस्कवरी की जाती है 1837 में, तो इसके बाद हिस्टोरियंस के माइंड में ये बात तो आ जाती है कि अब हमें काफ़ी कुछ जो ईयरली सोसाइटीज़ हैं सिक्स सेंचुरी की टाइम पीरियड के अंदर, इन एरियाज़ में जो सोसाइटी एग्जिस्ट कर रही थी उन चीज़ों के बारे में काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा। दोस्तों ना बात करेंगे सिक्सटीन महाजन पद के ऊपर। सो ऑलरेडी महाजन पद पर मैंने वीडियो बना दी है और इस वीडियो के साथ हमने महाजन पद पर कई सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी कवर किया है। तो इस वीडियो को तो आप ज़रूर पहले समझ लीजिए, उसके बाद आप उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़रूर कवर कर लीजिएगा, आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल जाएगी इस टॉपिक के ऊपर। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रिसेंटली सीडीएस में भी क्वेश्चन पूछा गया और हाल के सालों में अगर आप देखें तो कई सारे क्वेश्चन महाजन पद से पूछे जा रहे हैं। और अब क्वेश्चन अभी I think C A P F में क्वेश्चन आया था रिसेंटली, जिसमें पूछ लिया गया था आ, रिवर के बारे में कि जो महाजन पद में टेरिटरी देखने को मिलती है वो किस रिवर से अटैच था। तो उन सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप जरूर कवर कर लें। सो, नाम से ही समझते हैं महाजन पद का क्या मतलब होगा। तो जनपद मतलब जनता के पाँव और महाजनपद यानी एक बहुत बड़ी टेरिटरी को बेसिकली रेफर करता है। तो सिक्स सेंचुरी बी सी वाला टाइम पीरियड समझना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, बिकॉज ये जो टाइम पीरियड है सिक्स सेंचुरी बीसीई का, बिफोर क्राइस्ट एरा का, ये टाइम पीरियड अपने आप में आप देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज यही वो टाइम पीरियड था जो रिलीजियस अपहीवल का टाइम था। ना केवल इंडिया में बुद्धिज्म, जैनिज्म, और विश्व के अन्य क्षेत्रों में भी, जैसे चाइना में कन्फ्यूशियस और अलग-अलग क्षेत्रों में जैसे जोरोस्ट्रियनिज्म और, अ, हर क्षेत्र में I think almost more than 63 से ज़्यादा रिलीजियस सेक्ट्स इमर्ज हुए थे।
तो आप समझ सकते हैं फिर सोसाइटी किस तरीके से इवॉल्व कर रही होगी। इंडिया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अगर हम बात करें तो बुद्धिज्म और जैनिज्म है ही, इसके अलावा और भी कई सारे रिलीजियस सेक्ट्स इमर्ज करते हैं। और जो 16 स्टेट हमें देखने को मिलता है ये महाजनपद बेसिकली कहलाता है। हालांकि ये जो लिस्ट है, जो नाम है, जैसे वज-, मज-, वज्जी, मगध, कौशल, कुरु, पांचाल, गांधार, अवंती, ये बहुत जगहों पे फ्रीक्वेंटली यूज़ होते हैं। तो ऑब्वियसली ये इंपॉर्टेंट महाजनपद होंगे, तभी तो ये लिस्ट में बार-बार यूज़ होते हैं। तो देखिए जो महाजनपद थे वो तो किंग्स के द्वारा रूल किए जाते थे, लेकिन कुछ गण भी होते थे, संघ भी होते थे। ये ओलियर्कीज होती थी। ओलियर्कीज का मतलब ये होता है जहाँ पे देखिए ओलिगो का मतलब मेनी होता है, राइट, और एर्की का मतलब रूल। तो जहाँ पे बहुत सारे रूलर्स मिलके रूल करते थे, कलेक्टिवली रूल किया जाता था राजा के द्वारा। तो ध्यान रखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ओलियर्की से क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। तो कहाँ पे ओलियर्की देखने को मिलती थी? सबसे इंपॉर्टेंट वाली वज्जी संघ में। वज्जी संघ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए, एग्जाम के अंदर पूछा भी गया है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखेंगे, इन सेक्शन से काफ़ी सारे क्वेश्चन आए हैं। तो हालांकि बहुत जो महावीर और बुद्ध हैं ये दोनों ही गण से बिलोंग करते थे। अब महावीर किस गण से बिलोंग करते थे और बुद्ध किस गण से, ये आप कॉमेंट करके बताइए। मैंने बताया है महाजनपद वाले वीडियो में। सो, प्रत्येक महाजनपद की अपनी कैपिटल सिटी होती थी जो कि फोर्टिफाइड होती थी। देखिए Harappan Civilization के टाइम पे हमने देखा कि ठीक है पैलेसेस तो कुछ मात्रा में एग्जिस्ट करती थी, बट बहुत सारी पैलेसेस नहीं थी, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ तो ये कि हमें स्टेट का कॉन्सेप्ट नहीं देखने को मिलता, हमें सोसाइटीज़ के से ऐसा समझ में नहीं आता कि किसी स्ट्रॉन्ग रूलर के द्वारा रूल किया जाता हो, because fortification ना के बराबर देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे आप देखिए अगर महाजनपद वाला जो टाइम पीरियड है जो कि सिक्स सेंचुरी बीसी का टाइम पीरियड है, यहाँ पे काफ़ी कुछ फोर्टिफिकेशन देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छे से फोर्टिफाई किया जाता था रूलर को। और इसका इंपॉर्टेंट रीज़न ये भी था, जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न I think मेरे पर्सपेक्टिव से, वो आयरन। Because Harappan Civilization के टाइम पे ऑब्वियसली आयरन की डिस्कवरी तो हुई नहीं थी, तो इस वजह से चाहे वो पेड़ों की कटाई हो, पेड़ों की कटाई करके उनसे इम्पोर्टेंट जो पैलेसेस हैं उन्हें बनाना हो गया, या फिर आयरन टूल्स से काफ़ी सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, इन चीज़ों की इन चीज़ों की एब्सेंस देखने को मिलती थी Harappan Civilization में, जो कि महाजनपद वाले टाइम पे एग्जिस्ट करेगी। इंस्क्रिप्शन के बारे में मैंने आपको बता दिया है। इंस्क्रिप्शन वो राइटिंग्स होती हैं जो कि हार्ड सरफेसेस में लिखी जाती हैं, जैसे स्टोन, मेटल, इन चीज़ों में। और ऑब्वियसली जब इंस्क्रिप्शन की बात आती है तो सबसे पहले अशोक द ग्रेट का नाम आता है, because अशोक ने कई सारे अभिलेख लिखवाए हैं और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैसेज दिया है सोसाइटी को, पीस का और नॉन वायलेंस का, ये चीज़ें अपने आप में काफ़ी ज़्यादा महत्व रखती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने ब्रीफ डिस्कशन किया। सबसे पहले तो हमने Harappan Civilization के एंड को समझा और हमने कंप्लीट रिवीजन भी कर लिया, और यहाँ पे हमने 16 महाजन महाजनपद के ओवरव्यू को भी कवर कर लिया है। नाउ नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे मगध की, जो कि अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट महाजनपद था। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, हेल्पफुल लगी होगी। और देखिए जो मैंने आपको दो वीडियोस सजेस्ट किए हैं, पहला तो ये कि Harappan Civilization की PYQs काफ़ी अच्छे से आप कवर कर लें, जितनी बार हो सके उतना रिवाइज करें, और महाजन पद के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी जरूर कवर कर लें। और ये दोनों वीडियोस कहाँ पे मिल जाएंगे आपको? चैनल पे ही मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में, हिस्ट्री PYQ series की प्लेलिस्ट में। धन्यवाद।